नमस्कार दोस्टों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागत हैं दोस्टों आपको बता दें कि आठ दिशंबर के शुब नौ बज़े शे ज्यादोसों याश्य मैं शे आपके जुनकाल में भगवान श्री गनेज जिक शुरबार शे बड़े चुमतकार होने वाले हैं ज्या कथनए होंगे कुछ यह से बड़े परिवेतन होंगे और कुछ यह से बड़े बात्य होने वाली है । आपको function आप करें बदोस्टों और कूरा घ्यां रहती हैं और'RE यह मैं आपके बेस्पार बनेने कुछ यह सखाइड को बढ़ए कट्यांने वाली है जिसे आपको लावी लाव और घर में बृद्धी देखने को मिलेंगे जिया दोस्तों आपको बताते कि वगवाण श्री गिनेज जी के शिरबाशी आपका यश में बहुती महत्पुन श्रमे रहने वाली है यह में दोस्तों वाशा आपसे अनुद्य की वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और शुरू से लेकर अंदर तक जरूर देखें क्योंकि दोस्तों इनमें आप शबी महत्पुन जार कारे को जानेंगे कि यह में आपको किनी चेत्रों को लेकर शाओ दनेने होंगे जार को दोस्तों जरूर और अगर आप चैनल पर नई हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके ओल पर्स रेट कर ले तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों यश्मी बहुत ती महत्पूल शमाचाल मिलने शी आत्मे गोर भानोतों गुरूप से आप अधिक ससक्त महसूस करेंगी इसलिए दोस्तों आपको बतादें कि यश्मी आप शबी रुकेवे कामों को पूरा करने के लिए अपनी पूरी महनत लगा दिजिए आर्थिक रुकावटें भी यश्मी दूर होंगी इसके साथ दोस्तों यश्मी अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मी मन में कुछ अनुहनी होन जैसी भय और उदासी रहेगी अपने इस नकार्तम को वैवाब पर आपको नेंतर रखना चाहिए वरना ये वैवार आपको नुक्षाम करा शक्ती है दोस्तों आपको बतादें कि दोस्तों की फिजुल बातों को बजर अंदाज करें तो दास्वेंग को वियस्त रखें इसको बना दोस्तों ये जो आपके लिए शमी होंगे आपको बता दें कि मन में ताजगी और उत्सा होने की वज़शे आप नई काम की शुरुवात करते जाएंगे जिया दोस्तों जो काम अभी तक अटके हुए थे उसको पुरात करने के प्रतने भी आपके दोवरा ये शमी किये जाएंगे घर में शुक सांती बने रहने के लिए आप अपने प्रतने भी बड़ा सकते हैं दोस्तों अध्यात्मिक के बातों को नई शीरे से शिखने की रूची भी ये शमी आपके अंदर फिर से जाग राएगी इसको प्रतन दोस्तों इसमीं आपके लिए जो सम्महेंगे आपके दिंजरिय के लिए दोस्तों आपको बता दें कि यश में व्यस्ता पुन दिंजरिया भी आपके लिए रहने वाले हैं प्रन्तु शुफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी जहां दोस्तों अपनी परतिवा और चंताओं को और अधिक निखारने का प्रयाश करें शमाज में अभी आपकी च्वई और अधिक बढ़ेगी आपको बता दें कि आई के शंसाद्रों में कुछ कमे भी यश में आ सकती है प्रत दोस्तों खर्चे बरकार रहेंगे आपको बता दें कि दूसरों की बातों में आकर आप अपना नुक्षान कर सकते चचरे बहन भाईय के उनके दौरा मिली श्रीक को यश में अपनाया जा सकता है और आप यश में अधिक शमे आत्म परिक्षन करने में भी लगाएंगे जिसके वज़ेशे आपको अपने वर्ताव और और लोगों का आपके परती वर्ताव दोनों के बारे में जागरूता मसूल होगी इसको प काफी लंबे श्मेश से चल रही किसी परिशानी से आपको मुक्ती प्राप्त होगी बहतर कार प्रणाली के विज़ेशे लोगों के श्रूंग्स आपकी परशंचा के आप पात्र भी मनेंगे इसको प्रांदी दोस्तों यह में आपको बता दें कि कुछ परती दुएंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार्फन वातारन भी उतुपन कर सकते हैं जहां दोस्तों घर के बड़े बजर्गों की शला और अन्बहों को यह श्में आप बिल्कुल भी नतरंदाज ना करें यह आपके लिए बहतर शाविद होंगे श्रमी के उनुशार अ विवाद या फिर वाद विवाद की श्तिती भीदपन हो शकती है इसलिए अपने शब्दों का जो है परियोग शमल करें खासकर जब बात दूसरों से समधितो मन में आरे अलग-अलग विचार के कारण अयश में जो है करता बनाए रखना आपके थोड़ा सा कठीन भी हो श शक्ति है धर के निवेश पर भी अधिक ध्यान दें दूसरों यह में लाबदाय ग्रह गोचर चल रहा है इसका भरपूर से दिप्यों करें इसको प्राण दूसरों यह में कभी-कभी आपके वाईवार में चिटी-चड़ापन और गुस्षा आपको अपने लक्ष से भठक शक्ता है तो दोस्तों अपनी इन कम्यों का जुए सुधार करना आपके जरूवी होगा अपने किशी भी यह जोना पर कारे करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह से पूरी जनकारी अवश्य ले लें दोस्तों यह आपकर यह बहुत ही महत्पुन शाविद होंगी इस आपके प्रत्रीन बनाने के लिए आपके प्रत्रेंबी यह में बढ़ सकते हैं दोस्तों जब बात माशिक स्वास्त की हो तो दोस्तों दूसरों की मदद लेना आपके लिए आवश्य होगा इसक्व पालगत को नोकर जमन दी कोई बहुतन ओफर भी यह मिल सकता है और फिस्ट का माहल भी कुछ तनाव पूर्ण रहेगा इसको प्राइब दोस्तों यह आपके केरेश के लिए जो समय होगे आपके वयवशाइक के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि वयवशाइक प्रस्तेतियां अनुकुल रहेंगी प्रंतु अपनी प्राइब दोस्तों जो भी कारेश करेंगे कोई बी निद्ले अकले ना ले टीम वर्क बनाकर काम करना यह में आपके लिए उचित रहेगा इसे दोस्तों वयवशा उत्तम रहेगी और नुकुल प्रवाहिए ना पढ़ते हैं इसको प्राइब दोस्तों जो भी नोकुल भी प्रवाहिए ना पढ़ते हैं इसको प्राइब दोस्तों जो में आपके केरेट के लिए समयोंगे आपके वैशाय के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि कोई बड़ा ओडर भी मिलने की संभौना बन रही है किसी उच्छे अतिकारी का सयोग आपके कारियों में मन म आपको बाद में जाकर मिलेगा इसको प्राइब दोस्तों यह में आपके लव लाइफ के लिए अर्थात आपके विवाईक ते जिवन की तो दोस्तों यह समयों में उच्छी समयों बना रहेगा प्रेम शंबनों में भी प्रगरता आएंगी तदा रोमेंटिक महौल भी यह बनने वाले हैं इसको प्राइब दोस्तों यह में आपके लव लाइफ के लिए आपके पारिवरिक जिवन के लिए दोस्तों आपको बता दें कि पारिवरिक वातावरन कुष्टमा रहेगा किसी निकट समदी के यहां जाने का प्रोग्रेम भी बनेगा आप से मेल जोल सब क को खुषी और शुपर्ती परदान करने वाले हैं इसको प्राइब दोस्तों यह में आपके लव लाइफ के लिए आपके पारिवरिक जिवन के लिए आपको बता दें कि विवायत समदों में कुछ समय से चल रही तनाव को आपसे समझ से दुवारा सुलजाने का प्रयाश क करें इसे दोस्तों समदों में सुधा रहेगा घर का वातारण भी पुना सुखत और मदर हो जाएगा इसको प्राहित दोस्तों यह में आपके लिए जिवन के दोस्तों आपको बता दें कि वैस्ता के बावजूद भी आप अपने विवायक जिवन को भी शमय देंगे जिसक किती भी बन रही है वर्तमान मौसम से अपना बचाव करें यह आपको बता दें कि दोस्तों में मौसमी बारियां आपको पैशान कर सकती है लपरवाही ना बरते हैं और दोस्तों यह आपके हेल्थ के लिएे बेहतर रहुए इसको पताद कि कहार के दिक्ता के वजाशी थकां को मैसु हो सकती है बीच-बीच में आपको इसमी अराम दे आफ के लिए बैदर शाविद होंगे इसको राधव के इसको परशाणी जिनको मेरे ईर्शम रखना आपके लिए जरूरी होगा तो दोस्तों इन सभी बातों का ख्याल करें यह आपकी स्वास्त के लिए ही बहतर शाविद होंगे